कोरोना वायरस ने यूरोप के देशों में फिर से दहशत मचानी शुरू कर दी है। Britain में इससे हाहाकार मचा है, जहां लगातार दूसरे दिन मामले बढ़ गए और रिकॉर्ड अट्ठासी हजार नए मरीज सामने आए। एक दिन पहले इनकी संख्या करीब उन्यासी हजार थी, यानी 24 घंटे बाद वहां तेजी से मरीज बढ़े, जिससे सरकार के हाथ पांव फूल गए, क्योंकि आने वाले दिनों में मरीजों की तादाद बढ़ने की चेतावनी दी गई है। ये संख्या पिछले साल महामारी शुरू होने के बाद सबसे ज्यादा है। यही नहीं, Britain में Omicron variant ने भी चिंता बढ़ा दी है, जिसके 11,000 से ज्यादा मामले सामने आ चुके हैं। ऐसे में क्रिसमस को लेकर सरकार टेंशन में है और लोगों से एहतियात बरतने की अपील की गई।
कि यूरोप के देश एक बहुत ही सीरियस परिस्थिति से गुजर रहे हैं। हमें याद रखना होगा कि ऐसी स्थिति जो वहाँ है यहाँ ना आए। अगर जो केसेस कल यूके में हुए हैं अस्सी हज़ार, अट्ठासी हज़ार के करीब, अस्सी हज़ार ले लीजिए, अगर हम उसको पॉपुलेशन के बेस पे लें तो ये चौदह लाख केस होंगे भारत की पॉपुलेशन पे।
मतलब साफ है कि थोड़ी।